वंदे मातरम साथियों, हेल्दी हंड्रेड के इस मिशन में आपका एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, हेल्दी हंड्रेड हमारा एक मिशन है, पूरे देश को निरोगी बनाना है। हमारी वायु सौ वर्ष तक होनी चाहिए और सौ वर्ष तक निरोगी रहना है। इसी उद्देश्य के साथ हेल्दी हंड्रेड में एक और बात जो हम आपको आज बताना चाहेंगे। शरीर के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि शरीर स्वस्थ रहे, तंदुरुस्त रहे, चुस्त रहे। स्वास्थ्य की दृष्टि से शरीर के लिए सबसे पहले तो जो आप क्रीम, moisturizer, केमिकल, लाली, लिपस्टिक ये सब लगाते हैं, ये शरीर के लिए बहुत हानिकारक है। इसकी बजाय क्रीम और moisturizer और इस तरह की वस्तुएँ, केमिकल वाली वस्तुएँ लगाने से अच्छा है आप प्राकृतिक रूप से नेचुरल तरीके से तेल को लगाएँ। नारियल का तेल या कोई भी और प्रकार का तेल जो आपको पसंद हो या आपके शरीर के अनुकूल जो आपको सूट करता हो उस तरह का ऑयल लगाएँ। मैं खुद कोकोनट ऑयल यूज़ करता हूँ, नारियल का तेल। बहुत ही अच्छा और बहुत ही लाभकारी होता है ये स्वास्थ्य के लिए। इसको आप चेहरे पर, बालों में, हाथ पैरों में कहीं भी लगा सकते हैं और ये पूरी तरह नेचुरल होता है और शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद और लाभकारी होता है। नारियल तेल के एक गुण होता है कि ये शरीर में लगने के बाद शरीर इसको सोख लेता है। इसी प्रकार और भी केमिकल होते हैं जिन्हें हम लगाते हैं तो वो हमारा शरीर सोख लेता है। तो शरीर को केमिकल देने से अच्छा है कि हम कुछ प्राकृतिक दें, इसलिए नारियल का तेल का ज़रूर उपयोग करें। और एक और मैं आपको नुस्खा बताता हूं स्वास्थ्य का। नारियल के तेल को अपनी नाभि पर या जो भी तेल आप यूज़ करते हैं उसको अपनी नाभि पर ज़रूर लगाएं। नाभि शरीर का केंद्र होता है, तो नाभि पर ज़रूर तेल लगाएं। तेल मालिश करने से शरीर स्वस्थ बना रहता है, इसलिए अपने हाथों में, पैरों में, पैर के तलुओं में ज़रूर तेल लगाएं। नहाने के बाद ज़रूर तेल लगाएं, इससे शरीर हमेशा स्वस्थ बना रहेगा। तो आपकी सौ वर्ष की निरोगी स्वास्थ्य की कामना के साथ आप सबको बहुत बहुत आशीर्वाद। Take care, God bless you all. Vande Mataram.